नमस्कार, मैं हूँ भुवनेश सेंगर और जुड़ चुके हैं आप MP Tak के साथ। मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी इंदौर में एक बड़ा अजब ही नजारा दिखा। लोग जब अपने कामकाज के लिए निकले तो पलासिया चौराहे पर कुछ लोग ट्रैफिक व्यवस्था संभाल रहे थे। पुलिस के नहीं थे, दूसरे थे। ध्यान से जब लोगों ने देखा तो उनका दिमाग चकरा गया कि अरे ये तो वही लोग हैं जो इलाके के गुंडे हैं। लेकिन इलाके के गुंडे शहर के चौराहे पर ट्रैफिक व्यवस्था संभाल रहे थे। जी हाँ, दरअसल इंदौर में पुलिस कमिश्नरी लागू हो गई है और उसके चलते पुलिस भी अब थोड़े नए तेवर, नए अंदाज में है। उस सूरत में indore police तमाम थानों के जो लिस्टेड गुंडे हैं, जो घोषित बदमाश हैं, उन्हें बुला बुलाकर बॉन्ड भरवा रही है। ये कि अपराध नहीं करेंगे और जरा सा अपराध किया तो आपको हम प्रतिबंधित कार्रवाई कर देंगे। लेकिन पलासिया थाने की पुलिस ने थोड़ा और एक कदम आगे चल के सोचा, लिस्टेड गुंडों को बुलाए तो सही, बॉन्ड भी भरवाए और उसके बाद लगा दिया चौराहे पर ट्रैफिक कंट्रोल करने के काम है। कैसे, आइए इलाके के पुलिस अधिकारी से जानते हैं।
वरिष्ठ अधिकारी के गण के द्वारा निर्देशित किया गया था कि क्षेत्र में जितने भी गुंडा बदमाश चाकूबाज हैं, इनको बुलाकर इनके जो भी वैधानिक कार्रवाई वो करना है और इनका डोजियर भराया जाना है। उसी तारतम्य में आज थाना पलासिया में थाना क्षेत्र के जो चाकूबाज है और गुंडे हैं, इनको थाना बुलाया गया। सभी के फिंगरप्रिंट लिए गए, सभी का डाटा संकलित किया जा रहा है, सभी का डोजियर भराया गया। सभी ने से शपथ दिलवाया गया कि भविष्य में किसी प्रकार का अपराध नहीं करेंगे और सभी लोग स्वेच्छा से तैयार हुए कि यहाँ पर जो है अभी दो घंटे वाहन चेकिंग करेंगे। इसी तारतम्य में यहाँ गिटार चौराहे पर आकर सभी जो गुंडे बदमाश हैं, इनको सुधार का एक मौका दिया जा रहा है और सभी लोग पुलिस के साथ मिलकर यहाँ यातायात व्यवस्था देख रहे हैं। पुलिस का मुख्य उद्देश्य होता है कि अपराधी से अपराध को छुड़वाना, उसी तारतम्य में ये कार्य किया जा रहा है।
सर कितने लगभग गुंडे कितने अपराधी हैं इनमें और क्या क्या इनके ऊपर अपराध हैं?
ये लगभग दस के आसपास अभी ये वर्तमान अपराधी आए हुए हैं। इनके विरुद्ध चाकूबाजी किससे संबंधित अपराध है।
तो जाहिर तौर पर अनूठा प्रयोग था और उसके चलते कोशिश भी पुलिस की है। दरअसल हमारे यहाँ सोशल पुलिसिंग की कॉन्सेप्ट है। हमारे यहाँ जब पुलिस की बात की जाती है तो ये कहा जाता है कि अपराधी को सुधारने का काम भी उसका है। उस सूरत में लिस्टेड बदमाशों से न केवल बॉन्ड भरवाना, ये तो पूरे इंदौर में हो रहा है, बताया जा रहा है लगभग 400 से ज्यादा इस तरह के बॉन्ड घोषित बदमाशों से भरवाए जा चुके हैं। लेकिन हाँ, पलासिया थाने की पुलिस ने कुछ अनूठा करते हुए उन्हें एक सामाजिक जिम्मेदारी भी दी, ताकि हो सकता है कि उनका कुछ हृदय परिवर्तन भी हो। तो तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए MP Tak के साथ।